Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको bataunga chudidar pajami जो होती है किस तरह से उसकी cutting की जाती है और chudidar pajami का किस तरह से नाप लिया जाता है। दोस्तों, वैसे तो जनरली chudidar pajami दो मीटर या फिर सवा दो मीटर में बन जाती है, परंतु अगर आपको ज़्यादा चूड़ियाँ चाहिए हों उसके अंदर तो उसके लिए कम से कम आपको ढाई मीटर कपड़े की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, chudidar pajami का सबसे पहले हम लेंगे नाप। chudidar pajami का नाप किस तरह से लिया जाता है, आइए मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, मैं नाप लेने, लेने जा रहा हूँ chudidar pajami का। ये मेरी वाइफ है। सबसे पहले देखिए, जहाँ पे इन्होंने अपनी ये बांधनी है, आप उनको पकड़ा दें इंच टेप जहाँ पर भी कस्टमर आपका chudidar pajami बांधेगा, जैसे इन्होंने यहाँ पे बांधनी है। उसके बाद आपको ये देखिए लंबाई का नाप लेना है। जैसे कि इनकी लंबाई आ रही है सैंतीस इंच, ये तो हो गई लंबाई। लंबाई के बाद नाप लेना है आपको हिप्स का, इस तरह से। इनका जो हिप्स का साइज़ है दोस्तों, ये देखिए छत्तीस इंच इनके हिप्स हैं। उसके बाद दोस्तों, जहाँ पर भी chudidar pajami बांधी जाती है उस जगह से लेकर आपको ये जो घुटना होता है, ये देखिए घुटने तक का नाप लेना है। ये देखिए इनका घुटना है जो, ये इक्कीस इंच पर घुटना आ रहा है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी है घुटने की वो इक्कीस इंच है। उसके बाद दोस्तों नाप लेना है आपको नीचे बॉटम का। ये देखिए इनका जो बॉटम है दोस्तों वो है नौ इंच। इस तरह से आपको नाप लेना है, बिल्कुल फिक्स नाप नहीं लेना, आपको एक उंगली बीच में रखनी है इस तरह से। ये नौ इंच इनका ये बॉटम हो गया। उसके बाद नाप लेना है आपको घुटने का। ये इनका घुटना है दोस्तों, ये देखिए घुटने का नाप इनका पंद्रह इंच है। और उसके बाद नाप लेना है थाइस का। ये जो इनके थाइस है दोस्तों, इस तरह से देखिए बाईस इंच इनकी थाई है। तो दोस्तों ये तो हो गया chudidar pajami का नाप। तो दोस्तों chudidar pajami का नाप हमने ले लिया है। अब chudidar pajami की cutting किस तरह से होती है, आइए मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, ये है मेरे पास कपड़ा, और ये कपड़ा मेरे पास लगभग सवा दो मीटर के करीब कपड़ा है। ये देखिए इसको मैंने कर रखा है डबल। जब भी आप chudidar pajami की cutting करो, आपको करना क्या है, इस तरह से कपड़े को रखना है और आपको इस तरह से एक ट्रायंगल बनाना है। ये देखिए जिस तरह से मैंने इसका एक ट्रायंगल बना दिया है। ये देखें दोस्तों, ये बिल्कुल एक ट्रायंगल बन चुका है। ट्रायंगल बनाते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। ये देखिए, ये जो बंद वाला भाग है ये आपको अपनी तरफ रखना है और इस तरह से जो खुले हुए भाग हैं ये उस तरफ जाएंगे। तो इस, इसको आप एक समोसा कट, हम इसको पजामे भी बोलते हैं, क्योंकि एक तरह से ये ट्रायंगल बन जाता है। और ट्रायंगल बनाने के बाद दोस्तों करना क्या है आपको, सबसे पहले आपको जो है ऊपर से इसकी स्टार्टिंग करनी है। ये देखिए दोस्तों करना क्या है, सबसे पहले आपको एक छोटा सा निशान लगाना है इस जगह पर, जैसे कि ये मैंने निशान लगा दिया है। अब आपको सबसे पहले इधर से लेना है पाँच इंच कम। ये पाँच इंच कम कम क्यों लेते हैं, क्योंकि दोस्तों पाँच इंच की हम लगाते हैं बेल्ट, ठीक है। पाँच की जगह अगर आपको छः इंच की बेल्ट लगानी तो आप छः इंच कम करें। जनरली हम पाँच इंच की बेल्ट लगाते हैं, तो इसलिए इसको मैं पाँच इंच ऊपर से कम कर रहा हूँ। और पाँच इंच कम करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले लेनी है लंबाई। ये देखिए जो लंबाई है पजामी की दोस्तों वो है सैंतीस इंच। ये देखिए आपको सैंतीस इंच पर एक निशान लगा देना है इस तरह से, और इस निशान पर आप करें मार्किंग।
इसके बाद दोस्तों आपको पाँच इंच कम लेते हुए एक निशान लगाना होता है। जितना भी आप आसन पहनते हो, कुछ लोग आसन बड़ा पहनते हैं, कुछ छोटा पहनते हैं। जनरली जो हम आसन का निशान लगाते हैं वो लगाते हैं हम चौदह इंच पर। तो ये देखिए चौदह इंच पर एक आपको निशान लगाना है। चौदह की जगह आप पंद्रह भी लगा सकते हो, साढ़े चौदह भी लगा सकते हो, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं होती। आपको एक निशान इस जगह पे लगाना होता है। इसी तरह से दोस्तों आपको पाँच इंच कम ही रखना है इस जगह से। और जो भी घुटने का साइज़ था, जैसे कि घुटने का साइज़ हमारा था इक्कीस इंच, आपको इक्कीस इंच पे एक निशान लगाना है। तो दोस्तों ये निशान लगाने के बाद अब आपको लेना है मेज़रमेंट, किस हिसाब से हमने जो मेज़रमेंट किया था। सबसे पहले निशान लगाएंगे हम बॉटम पर, जो उनका नीचे से मोरी थी दोस्तों वो थी नौ इंच। ये देखिए नौ का आधा होता है साढ़े चार। घुटना था इनका पंद्रह, पंद्रह का आधा होता है दोस्तों साढ़े सात। और जो थाइस थी इनकी वो थी दोस्तों बाईस इंच, तो ये देखिए बाईस का आधा होता है ग्यारह, ये ग्यारह। तो इस तरह से दोस्तों ये जो तीन निशान मैंने लगाए हैं, एक दो तीन, इन तीनों निशानों को आपस में आपको मिलाना है। दोस्तों ये जब तीनों निशान आपस में मिला लेते हो आप, उसके बाद आपको करना क्या है, अब देखिए नीचे की तरफ ये कितना सारा कपड़ा हमारा जो बच रहा है, इसको आप सीधा का सीधा इसी तरह से नौ इंच पे रखते हुए आपको एक निशान लगाना है। कहने का मतलब दोस्तों मेरा ये है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक तो टोटल हो गई हमारी लंबाई सैंतीस इंच, और उसके बाद ये जितना भी कपड़ा है ये सारा चूड़ियों में आ जाएगा। अब ये डिपेंड करता है आपको कितनी ज़्यादा चूड़ियाँ पहननी है। कुछ लोग होते हैं जो कम चूड़ियाँ पहनते हैं, जैसे किसी को दस इंच की चूड़ियाँ पसंद हैं, किसी को पंद्रह, किसी को अट्ठारह, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार इस इन चूड़ियों को रख सकते हो। तो जनरली दोस्तों जो चूड़ियाँ हम रखते हैं लगभग बीस बाईस के करीब रख लेते हैं। ये देखिए ये बीस के करीब हम चूड़ियाँ रख लेते हैं। अब दोस्तों करना कुछ नहीं है, बस आपको सीधी सीधी कटिंग कर देनी है इस निशान पर। ये जो निशान है दोस्तों, ये निशान है हमारा फिटिंग का। इसके अलावा आपको लगभग एक सवा इंच के करीब एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। इस तरह से दोस्तों ये जो कटिंग है ये हो गई हमारी इसकी कटिंग। अब फ्रेंड्स जो मेन काम होता है वो होता है इस जगह पर। इस जगह से क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको ये जो कपड़े छोटे बड़े आ रहे हैं इसको करने हैं बराबर। इनको बराबर करने के बाद दोस्तों अब इसमें हम लगाएंगे चार पार्ट्स जो होते हैं जोड़ के, वो लगते हैं। और इस तरह की पजामी में ये जोड़ लगाने अनिवार्य हैं, ये लगते ही लगते हैं। इसके लिए करना क्या है दोस्तों आपको, ये देखिए ये जो कपड़ा हमारा बचा हुआ है, इस बचे हुए कपड़े में से आप ये देखिए ये डबल फोल्ड है, इसको आप इस तरह से चार फोल्ड कर लें। और इसको फोल्ड करने के बाद ये देखिए दोस्तों इस तरह से इस कपड़े को रखें आप।
अब इसके बाद दोस्तों करना क्या होता है, ये जो जगह होती है यानी कि ये जो निशान होता है इसको सबसे पहले आप सीधा इस तरह से निशान को लगा लें। अब आपको नाप लेना है दोस्तों हिप्स का। हिप्स थे हमारे टोटल 36 इंच, तो 36 का चौथा हिस्सा होता है दोस्तों 9। ये देखिए ये 9 इंच है। और इसके अलावा हम जो एक्स्ट्रा जो रखते हैं इसमें लूजिंग देने के लिए, आपको कितनी लूज़ पजामी चाहिए, इसमें वैसे ज़्यादातर अंदाज़ा ही चलता है, परंतु अगर आप फिर भी एक जनरली साइज़ रखना चाहो तो 5 इंच या साढ़े पाँच इंच के करीब आप एक्स्ट्रा कपड़ा ले सकते हो। तो जैसे कि मैंने इसके अंदर ये देखिए 5 इंच पे निशान लगा देता हूँ, ये 5 इंच मैंने एक्स्ट्रा निशान लगा दिया है। और इस निशान से हमको 5 इंच ऊपर निकालते हुए, जैसे कि यहाँ से 5 इंच कम किया था हमने, 5 इंच कम करते हुए दोस्तों इस तरह से ये देखिए आसन हमने रखना है टोटल ये साढ़े चौदह, साढ़े चौदह पे आप निशान लगाएं और इस ये जो निशान आ रहा था हमारा, इस निशान को इसके साथ मिला दें इस तरह से। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये जब निशान लग जाते हैं तो आपको यहाँ से एक्स्ट्रा रखते हुए इसकी कटिंग कर देनी है और इसको बीच में से काट लें। और इतनी आसानी से दोस्तों ये जो कट यहाँ पर आप कट लगा लें और यहाँ पर कट लगा लें। इस कट से ये होता है कि ये जो जोड़ है हमें आपस में इस तरह से मिलाने हैं और हमारा दोस्तों इस जगह से आसन में निकल आएगा। और इस तरह से बिल्कुल आसान तरीके से दोस्तों ये पजामी हमारी कट गई है। अब इसमें हम काटेंगे इसकी बेल्ट। बेल्ट काटने के लिए दोस्तों क्या फार्मूला है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो भी हिप्स का साइज़ होता है, जैसे हिप्स इनके 36 थे तो 36 इंच पे दोस्तों बेल्ट रखने के लिए हमें कुछ लोग 8 इंच एक्स्ट्रा रखते हैं, कुछ लोग 10 इंच रखते हैं। तो जनरली हम 8 इंच एक्स्ट्रा ले लेते हैं। तो जैसे 36 का आधा होता है दोस्तों 18, ये देखिए 18 दूनी 36। और इसमें हम बेल्ट के लिए एक्स्ट्रा जो कपड़ा रखेंगे वो हम लेंगे इसमें 4 इंच एक्स्ट्रा। ये देखिए 4 इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है, यानी कि 4 और 4 8। तो जो टोटल हमारी बेल्ट बनेगी दोस्तों, हमारी टोटल जो बेल्ट बनेगी 22 इंच की तैयार। तो ये देखिए 22 इंच की हम बेल्ट लेंगे और बेल्ट की जो चौड़ाई हम रखेंगे दोस्तों वो रखेंगे 8 इंच इस तरह से। अब ये जो बेल्ट है दोस्तों, इस बेल्ट की करेंगे कटिंग। तो दोस्तों बेल्ट की कटिंग करने के बाद अब आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूँ किस तरह से ये जो है बेल्ट हमारी जुड़ेगी और किस हिसाब से इसका जो है आसन तैयार हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये जो चार पल्ले हैं ये चारों पल्ले इसके साथ अटैच हो जाएंगे। ये जो हमारी बेल्ट है ये बेल्ट इसके साथ अटैच हो जाएगी इस तरह से। ऊपर से ये फोल्ड हो जाएगा 2 इंच।
इस तरह से दोस्तों। और फोल्ड होने के बाद ये जो हमारा आसन है, ये देखिए साढ़े चौदह इंच हमारा आसन कंप्लीट तैयार बैठ जाएगा। और ये जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा लिया था हमने ये वाला, इसकी हम इसके अंदर प्लेट्स डाल देंगे। अब दोस्तों इस तरह से पजामी तो कट गई। अब कुछ लोग होते हैं पजामी में म्यानी भी लगाते हैं। अगर आपको म्यानी लगानी हो तो म्यानी काटनी बिल्कुल आसान है। इस तरह से दोस्तों ये म्यानी कट चुकी है और इस म्यानी को आप आसन वाली जगह पर लगा सकते हो, जिससे क्या है कि बिल्कुल भी खिंचाव हमें महसूस नहीं होता पहनने पे। इस तरह से ये म्यानी भी लग सकती है। तो दोस्तों ये था पजामी काटने का बिल्कुल आसान तरीका। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये हमारा पजामी काटने का जो फार्मूला है पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.